Hi guys, welcome back to cook and art gallery. मैं Ariba आज मैं लेके आई हूँ complete pillow cover painting design, यानी पूरा complete pillow cover मैं आपको पेंट करके दिखाऊंगी, जो कंप्लीट होने के बाद कुछ इस तरीके से दिखता है और कैसे मैंने ड्रॉ किया है ये भी दिखाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आप देख सकते हो ये मैंने pillow cover लिया है, बिल्कुल प्लेन है और इस पर मैं पेंसिल से ड्रॉ करूँगी कि अगर गलती होती है तो फिर हम इसे मिटा भी सकें। और बिल्कुल पतला लाइन पहले ड्रॉ करेंगे और फिर उसी लाइन पे दोबारा से हम चलाएंगे कुछ इस तरीके से। अब हमारा फ्लावर ड्रॉ हो चुका है। अब मैं इसे कैसे पेंट करूंगी ये भी मैं आपको दिखाऊंगी, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो पहले हम फर्मा लगाते हैं और इसका सेट हमने बेड शीट भी बनाया था जो अपने चैनल पे ऑलरेडी मैंने अपलोड कर रखा है। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है और देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, इन स्क्रीन पे मैं मेंशन कर दूंगी। आप देख सकते हैं ये ब्लू ट्वेंटी थ्री है, क्योंकि बेडशीट पे सिर्फ मैंने ब्लू कलर का ही यूज़ किया था, तो यहाँ पे भी सिर्फ हम वही यूज़ करेंगे। और ब्रश मैंने फोर नंबर लिया है, बिल्कुल पतले साइज़ का, क्योंकि हमें इसमें सिर्फ डाली ही बनानी होती है। तो आप जितने पतला ब्रश लोगे उतना ही आप अच्छे से इसे बना सकते हो। ये बनाना बहुत ही आसान है, आप देख सकते हो कितना इजी से बन जाता है और बहुत जल्दी बन जाता है कम समय में। तो अगर आप बनाना चाहते हो तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और ये देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। कुछ इस तरीके से ये थोड़ा सा मोटे मैं बनाऊंगी, जो बीच वाला डाली है, और उसके बाद से फिर हम पतले पतले बनाएंगे। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe कर दीजिए। वीडियो आपको अच्छी लगे तो like कर दीजिए, साथ में अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। रफली हम इस तरीके से कुछ डाली इसमें खींच लेंगे, छोटे से साइज़ के, छोटे छोटे बड़े बड़े जिस तरह से हो सके। और फिर ऊपर से हम टिप्स इसका बनाएंगे कुछ इस तरीके से। तो इससे और ये आसानी से जल्दी बन जाता है। आप चाहो तो एक एक बना के भी बना सकते हो, लेकिन इससे ज़्यादा जल्दी होता है जब हम बहुत सारे डाली एक बार में खींच लेते हैं और फिर उसको अच्छे से उसका टिप्स बना देते हैं। और इस बेडशीट की ये खूबी है कि आप इसको किसी भी तरीके से खींच सकते हो लाइन, ज़रूरी नहीं है कि आप स्ट्रेट लाइन ही दो, कहीं से भी आप खींच सकते हो। इसलिए ये कोई भी बना सकता है। अगर आपको बिल्कुल पेंटिंग नहीं आती है तब भी आप इसे बना सकते हो। और इसे बनाने के बाद यकीन मानिए आपका, आपको पेंटिंग करना आ भी जाएगा, क्योंकि इसमें हर तरह के हम डाली बनाते हैं ना। तो अगर आप पेंटिंग सीखना चाहते हो तो आप इसे एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखने में भी काफ़ी सुंदर लगता है कुछ इस तरीके से। और नीचे मैं थोड़ा सा ये कर दूँगी, यहाँ से मैंने शुरू किया है।
मैं अपने चैनल पे हमेशा इसी तरह के वीडियो लेके आती रहती हूँ। बेडशीट design तो pillow cover design तो रुमाल के design या फिर और भी कुकिंग से रिलेटेड भी वीडियो मैंने अपलोड कर रखा है। तो अगर आप देखना चाहते हो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को subscribe कर दीजिए और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो डालेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए और आप उसे देख सकें। और हाँ, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट हमारे लिए बहुत ही मोटिवेशन का काम करता है। और किस तरह के आप वीडियो देखना चाहते हैं ये भी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इससे भी हमें समझ में आता है कि आप लोग इस तरह से वीडियो देखना चाहते हो और फिर हम वैसे ही अपलोड करते हैं। आप देख सकते हो कितना ईजिली ये बन रहा है। और थोड़े से हल्के रह जा रहे हैं, उसको आप फिर से कवर कर सकते हो कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आप चाहो तो जो इसका टिप्स है वो दूसरे कलर से भी आप बना सकते हो, पर मैंने यहाँ पे एक ही कलर का यूज़ किया है, सिर्फ ब्लू कलर का। कलर आप अपने अकॉर्डिंग कोई सा भी यूज कर सकते हो, जो आपको मिले आसानी से या फिर जो आपका फेवरेट कलर हो वो आप यूज़ कर सकते हो। आप देख सकते हो ये कितना प्यारा लग रहा है। मैं आपको कंप्लीट करके भी दिखाऊंगी। और इसी तरीके से जहाँ भी आपको खाली जगह ज़्यादा दिखे वहाँ पे आप इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हो, या फिर आप अगर हल्का चाहते हो तो हल्का ही रहने दो, कुछ इस तरीके से। और ये बीच वाला लाइन आपको थोड़ा सा मोटा बनाना है और ये साइड से जो हमने एक, एक जो दिया था ना स्टेम, उसको भी आपको थोड़ा सा मोटा बनाना है। बाकी सब आपको बारीक, जितना बारीक हो सके उतना बारीक आप कर सकते हो, कुछ इस तरीके से। और फिर इसे भी हम ऊपर वाले टिप्स को पूरा करेंगे। मैं अपने चैनल पे कोशिश करती हूँ इजी से इजी design आपके साथ शेयर करूँ जिसे आप बना सको, तो इसलिए जल्दी से जल्दी हमारे वीडियो को like कर दीजिए, चैनल को subscribe कर दीजिए। और यहाँ पे हम तीन बनाएंगे, ठीक है। आपको दिखाते हैं कुछ इस तरीके से, थोड़ा सा बड़े साइज में, क्योंकि ये जो हमारा मेन जो डाली है फ्लावर्स का वो यही है, इसलिए हम यहाँ पे इसको तीन बना दिए इस तरीके से, जो बिल्कुल फ्लावर की तरह दिख रहा है। और फिर जहाँ जहाँ खाली है उसको हम फिल कर देंगे। तो जल्दी से जल्दी ट्राई कीजिए आप लोग भी और अपना फीडबैक हमारे साथ शेयर कीजिए कि आपका pillow cover कैसा बना। आप देख सकते हो कंप्लीट होने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखता है। अगर आप बेडशीट देखना चाहते हो तो जल्दी से जल्दी चैनल को subscribe कीजिए। Thank you for watching.